बोचपरी सुपरस्टार दिनेज लाल यादव हो पवन सिंग हो या फिर हो खेसारी लाल यादव क्या आपको पता है कि इन तीनों की नजर में सबसे सुपर होट सबसे सक्सेसफुल और वो किन के साथ बार-बार काम करना चाहते हैं ऐसी एक्ट्रेस कौन है तो चलिए आज हम बताते हैं आपको हम यह बता दे कि काजल रागवानी एक मात्र बोचपूरी की ऐसी एक्ट्रेस है जो यह तीनों सुपरस्टार के हिट लिस्ट में है जी हां काजल रागवानी के साथ इन तीनों सुपरस्टार्स को काम करना बहुत पसंद है खेसारी लाल यादों के साथ तो काजल रागवानी की जोड़ी फिट है लेकिन उनके साथ साथ दिनेज लाल यादों नी रहुआ और पवन सिंग को भी काजल रागवानी के साथ काम करना बहुत पसंद है इसके पीछे सबसे बड़ी रीजन है कि काजल रागवानी क इसे भी कॉंट्रोवर्सी को हवा नहीं देती वह अपने काम से काम रखती है और काम पूरा होने के बाद वह अपने घर का रास्ता नापती है जी यहां काजल रागवानी है जो भोजपुरी इंडस्ट्री में न पार्टीज में जाती है न जादा नाइट आउट करती है वह उनके पास टाइम है तो वो अपनी फैमिली के साथ बिताती है इसलिए काजल रागवानी का ट्रेक भी अगर आप देखने जाएंगे तो भोजपुरी इंडस्ट्री में उनके हिस्से सबसे ज़्यादा सुपर हिट फिल्मे आती है और शायद यही कारण है कि काजल रागवानी के साथ सभी एक्टर इकदम फिट बैट जाते हैं वैसे चुल्बुला नेचर और बड़े ही सिंसियर तरीके से अपने किरदार को निभाना तो कोई काजल रागवानी से सीखे अभी हाल ही में मैंने उनको सजन चुल लिया कि इंट्रिव्यूस में पवन सिंग ने काजल रागवानी को बोचपुरी इंडस्ट्री की सबसे सुपर स्टार एक्ट्रिस का दर्जा दिया है जी हां उनके मुताबिक काजल रागवानी का कोई जोड नहीं है वो बेजोड है उनके साथ काम करने का एक्सपिरियंस सबसे अच्छा रहा है पवन सिंग का और आपको बता दे कि पवन सिंग उनके साथ कई फिल्मे भी करना चाते हैं और इसे इंट्रिव्यू में पवन सिंग ने काजल रागवानी को बोचपुरी की नंबर वन एक्ट्रेस भी कहा है तो हमें सब्सक्राइब करना बिल गुलोग में